नमस्कार, जय हिंद मेरे प्यारे साथियों। अब Rajasthan me समान पात्रता परीक्षा यानी कि CET समान पात्रता परीक्षा ये करवाने की जो योजना है या यूँ कहें पूरी मंशा बना ली गई है। इसके अंदर क्या होगा कि कुछ एग्ज़ाम है जो लिस्टेड किए गए हैं, स्पेसिफाई किए गए हैं, उन्हीं एग्ज़ामों के लिए ये CET EXAM है जो समान पात्रता परीक्षा है जो होगी। कौन-कौन से एग्ज़ाम है वो लिस्ट कौन सी हम वीडियो में आगे देखेंगे। जैसे थर्ड ग्रेड से नीचे की जितनी भी वैकेंसीज है उन सब में ये CET लागू होगा। ये पहले परीक्षा देनी होगी और उसके बाद में वो एग्ज़ाम है जो दे पाएंगे। ठीक है, जैसे कि बीएड से पहले पीटीटी होता है, थर्ड ग्रेड में तो अब आगे भविष्य में जब भी होगा टेट होगा ही, और 2nd ग्रेड फर्स्ट ग्रेड उनमें भी, उम, होगा। लेकिन थर्ड ग्रेड से नीचे की जो जो भर्तियां हैं वो कौन-कौन सी भर्तियां हैं जिनके अंदर CET ये होने वाली है भविष्य के अंदर। अभी जो पर-, परीक्षाएं है पहले से तय उनमें नहीं, लेकिन 23 जून से बाद की जितनी भी अब नई जो भी भर्तियां निकलेगी भविष्य में उनमें ये लागू होगा, और किन किन भर्तियों में लागू होगा वो आगे लिस्ट वो हम देखेंगे। अब देख लीजिए इसमें मुख्य बातें क्या है। पहले तो चलो हम वो देख लेते हैं कि किन किन में ये ज़रूरी होगा। ये सेट फॉर ग्रेजुएट लेवल्स, ठीक है, CET ये किन किन में होगा। Rajasthan की जो इंजीनियरिंग सबऑर्डिनेट की सर्विसेज है, जिलादार वगैरह, इनमें जूनियर अकाउंट में, टीआरए में, टैक्स असिस्टेंट में, डिस्ट्रिक्ट ये इंडस्ट्रीज ऑफिसर इसके अंदर, जैसे इसमें कोऑर्डिनेटर ट्रेनिंग में, डेप्यूटी जेलर में, असिस्टेंट जेलर में, पटवारी में। ध्यान रखिएगा भविष्य में ये भर्ती तो एज इट इज होगी, लेकिन भविष्य में जो पटवारी की भर्ती निकलेगी उसमें पहले आपको CET है जो क्लियर करना होगा। Village development officer, hostel superintendent grade second, इनके अंदर आपको CET पहले करना होगा, ये एग्ज़ाम पास करना होगा। ये तो था अपने ग्रेजुएट लेवल वाला, और ये है CET for senior secondary level वाला, जिसमें आपके लेबोरेटरी इंचार्ज की हो गई, फॉरेस्टर की हो गई, hostel superintendent, clerk grade second, junior assistant clerk grade second, LDC, जमादार ग्रेड सेकंड। ये जो लगभग 8 तो ये हो गई और 12 ये हो गई, ये 20 जो वैकेंसीज है इनके अंदर आपको पहले CET करना होगा। अब देखिए इसकी मुख्य बातें क्या है वो देख लेते हैं थोड़ी सी जो इम्पोर्टेंट बातें। इसमें क्या है कि राज्य सरकार द्वारा सभी जो अधीनस्थ एवं मंत्रालयिक सेवाओं के लिए गैर तकनीकी नॉन टेक्निकल पदों पर भर्ती के लिए एक समान पात्रता परीक्षा CET आयोजित किए जाने के निर्णय जो लिया गया, जो नॉन टेक्निकल एग्जाम्स हैं उनके लिए, ठीक है। वहीं अधीनस्थ एवं मंत्रालयिक सेवाओं के गैर तकनीकी पदों अनुसूची फर्स्ट और सेकंड, यानी कि ग्रेजुएशन लेवल वाला फर्स्ट हो गया और सीनियर सेकंड लेवल वाला सेकंड की भर्ती प्रक्रिया में सम्मिलित होने के लिए समान पात्रता परीक्षा में भाग लेना अनिवार्य होगा। ये इसमें जो पार्टिसिपेट किया हुआ होगा वही उस फॉर्म के लिए, उस वैकेंसी की जो भर्ती निकलेगी उस फॉर्म के लिए कैपेबल होगा, योग्य होगा, यूँ समझे आप, वही भर सकता है उसको। किसी भी अभ्यर्थी को अन्यथा पात्र होने पर इस परीक्षा में अर्जित अंकों के आधार पर ही किसी पद की भर्ती हेतु आयोजित की जाने वाली प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेने हेतु पात्र माना जाएगा। देखिए, स्नातक एवं उच्च माध्यमिक शिक्षण शैक्षणिक योग्यता के आधार पर अनुसूची वन और सेकंड में उल्लिखित पदों के लिए पृथक पृथक समान पात्रता परीक्षा आयोजित की जाएगी। जो बारह की लिस्ट थी, अगर उन एग्जामों में आपको बैठना है जिसमें ग्रेजुएशन लेवल वाला था सिस्टम, उनमें बैठना तो उनका एग्ज़ाम अलग होगा, और जो आठ नीचे और अलग लिस्ट देखी उनके लिए अलग एग्ज़ाम होगा। अगर आप दोनों में देखना चाहते हैं तो दोनों का आपको फिर अलग-अलग देना होगा। पाठ्यक्रम इसमें निर्धारित नहीं किया गया, लेकिन अगर ट्वेल्थ लेवल का स्टैंडर्ड रखा गया तो उसी हिसाब से पाठ्यक्रम होगा। उसमें मैथ वगैरह भी आएगी थोड़ी बहुत, वही ट्वेल्थ लेवल तक की सिस्टम की, हिंदी इंग्लिश वगैरह ये चीज़ें रहेगी। और ये समान पात्रता परीक्षा का आयोजन कौन करेगा? राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आर एस एस बी द्वारा किया जाएगा और बोर्ड द्वारा इस परीक्षा का आयोजन सामान्यतया वर्ष में एक बार किया जाएगा। वर्ष में सामान्यतः कितनी बार? एक बार किया जाएगा। और प्रश्नों के प्रकार की बात करें कि ये रिटर्न में किस प्रकार से क्या होगा, तो समान पात्रता परीक्षा एक, एक चरणीय बहुविकल्पी प्रश्न पर आधारित परीक्षा होगी, वैकल्पिक प्रश्न आएंगे इसमें। तो ये थी इसकी मुख्य जानकारी। एक इम्पोर्टेंट जानकारी ये भी कि समान पात्रता जो परीक्षा होगी यानी कि C E T, C E T अर्जित अंकों की जो वैधता है वो तीन वर्ष रहेगी, अर्थात कोई भी अभ्यर्थी परीक्षा में एक बार अर्जित अंकों के आधार पर अन्यथा आधार पर अन्यथा पात्र होने पर तीन वर्ष तक संबंधित पदों के लिए आवेदन। आपने एक बार यह परीक्षा क्लियर कर लिया, आपने एक बार इसमें बैठ गए तो तीन साल तक अगर वो वैकेंसीज आती है जो लिस्ट में है तो उनके लिए आप एप्लीकेबल हो, फॉर्म अप्लाई कर सकते हो उनका। ठीक है, ये थी इसके अंदर चीज़ें।
और समान पात्रता परीक्षा के लिए आयु अन्य मापदंडों में संबंध में राज्य में प्रचलित जो भी आरक्षण का प्रावधान है वो चीज़ें हैं जो लागू रहेगी। तो उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। और कोई भी डाउट है तो आप कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दें और मित्रों को ये जानकारी पहुंचाना चाहते हैं शेयर कर लें। पहली बार चैनल पर आप जुड़े हैं हमसे तो चैनल को सब्सक्राइब करना है आपको और बेल आइकन को क्लिक करना है, ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है ताकि हर वीडियो की सूचना आपको मिलती रहे। जय हिंद।